यूट्यूब चैनल PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए हम अपनी जो तैयारी कर रहे हैं यहाँ पर अपनी मैथ की तैयारी कर रहे हैं। मैथ आपके क्या क्वेश्चन है, चलिए मैथ की क्लासेस आपकी है। पहला क्वेश्चन आता है इसमें, पहला क्वेश्चन है हमारा कि यदि ए और बी अंक है तथा जो ए और बी अगर अंक है, डिजिट है, तो इसमें दिया गया 623 में से 41 ए को माइनस किया गया है, जो आंसर आपका नीचे आया है बीस जीरो आठ आपका है। तो है तो निम्न में से कौन आपका सत्य होगा, तो कौन सा यहाँ पर आपका सत्य होगा। देखिए 623 में से अगर हमने इकतालीस ए को घटाया तो बीस जीरो आठ आपका आया। तो अगर यहाँ पर हमने, अगर हम मान लेते हैं इसमें ए की जो वैल्यू है, ए की ए की जगह पर हम रख लेते हैं पाँच, ए के बराबर रखेंगे पाँच और बी के बराबर अगर हम दो रख लेते हैं, बी के बराबर क्या रख लेते हैं दो, तो ये क्या होगा, यानी 623 में से अगर हमने माइनस किया 415, क्योंकि ए की वैल्यू पाँच रखी है, तो कितना आएगा, यानी जो आंसर आएगा इसे घटाने के बाद 208 आपका आएगा। कितना आया, 208 आपका आता है। तो इसमें क्या होगा, अगर हम ए की जगह पाँच रख लेते हैं और बी की जगह दो रख लेते हैं तो हमारा आंसर 208, यानी ऑप्शन ए बिल्कुल सही आपका है। तो इसमें राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सेकंड। जेम्स ने कुछ फूलों को चार स्तंभों में इस प्रकार व्यवस्थित किया है कि प्रत्येक स्तंभ छह फूल थे। प्रत्येक स्तंभ में कितने फूल थे, छह फूल थे। यदि जलील इन फूलों को आठ स्तंभों में व्यवस्थित करना चाहता है तो प्रत्येक स्तंभ में कितने फूल होंगे ताकि प्रत्येक स्तंभ में फूलों की जो संख्या हो वो समान हो। फूलों की जो संख्या है, जो फ्लावर्स है, उनकी संख्या क्या हो, समान आपकी हो। तो कितने होने चाहिए, चलिए अब इसे सोल्व अगर हम करते हैं, यहाँ पर सोल्व करने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले कुल फूलों की संख्या अगर हम निकाल लेते हैं तो टोटल फूल, कुल फूलों की संख्या, तो कुल फूलों की अगर हम संख्या निकालेंगे यहाँ पर कुल फूलों की संख्या, तो वो कितनी हो जाएगी, अगर संख्या देखते हैं तो कितने दिए गए, चार हमारे, चार गुना छः, छः चौक चौबीस आपका हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद है चौबीस फूलों को आठ स्तंभ, कितने स्तंभ है, आठ स्तंभ में व्यवस्थित करने के लिए प्रत्येक स्तंभ में आवश्यक फूलों की संख्या, तो कितने आवश्यक हो गए, यानी चौबीस बटे अगर हम आठ कर देते हैं तो आठ दिया चौबीस, तो कितने हो गए, तीन आपका आएगा। तो ऑप्शन सी इसमें राइट हो जाएगा, तीन जो होगा बिल्कुल सही आंसर आपका दिया गया है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि तीन मित्र है, क्या है क्वेश्चन थर्ड है कि तीन मित्र है एक मिठाई की दुकान पर गए जहां दुकानदार ने उन्हें तीन प्लेटों में बड़े दिए।
तो वड़ों की जो कुल संख्या थी वो कितनी थी, बारह दिए। तो प्लेटों में रखे इन वड़ों की संख्याओं को यदि उचित रूप से व्यवस्थित किया जाए तो ये तीन क्रमागत सम संख्याएं थी, यानी सम यानी इवन नंबर आपका था। तो एक प्लेट में रखे वड़ों की अधिकतम संख्या क्या थी, तो माना हमने सपोज कर लिया कि जो पहले प्लेट में जो वड़ों की संख्या क्या रखी, यानी पहली प्लेट की अगर हम बात करें पहली प्लेट की, तो पहली जो एक प्लेट में या पहली प्लेट की जो संख्या थी वो मान ली हमने x, सपोज क्या है x हो गए। और सेकंड की सेकंड प्लेट में हमने मान ली two x plus two, x plus two हो गया। और तीसरी प्लेट की मान ली हमने three plus x plus four, तो तीसरी की क्या मान ली एक्स प्लस फोर हमने मान ली। तो अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर हम चलते हैं तो ये हो जाएगा x plus x plus two plus x plus four. कितने वर्डों की कौन संख्या दी गई है, टोटल है बारह, तो बारह आपका हो जाएगा। अब इसको जोड़ लेते हैं, ये आपका आता है तीन एक्स, ये आपका तीन एक्स प्लस छः आपका आएगा इक्वल बारह। तो ये हो जाएगा कि तीन एक्स बराबर ये आपका हो जाएगा दो, कितना आएगा यहाँ पर, यहाँ पर आ जाएगा दो, तो ये तीन ये आपका हो जाएगा। अब रुको, अब इसे जो है इसको सोल्व करके ये आपका हो जाएगा, देखिए यहाँ पर कैसे आएगा, ये आपका था x, तो थ्री एक्स आपका हो गया इक्वल, यानी ये छः बाद इधर आपका चल जाएगा तो ये माइनस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आगे अब आपका कि x बराबर छः आपका यहाँ पर बचा, तो छः बटे आपका तीन यानी दो आपका आ जाएगा, x बराबर कितना दो आपका आ जाएगा। तो एक प्लेट में रखे वड़ों की संग अधिकतम संख्या यहाँ पर पूछी गई है, किसकी अधिकतम संख्या। तो अधिकतम संख्या अगर हम निकालें, अधिकतम क्या ली थी हमने x प्लस चार आपकी थी, तो x की वैल्यू दो आई, तो इसमें अगर हमने x की वैल्यू x प्लस चार में यानी x की वैल्यू अगर हमने दो रख दी तो दो प्लस चार कितना होगा, छः आपका होगा, तो आंसर कितना आएगा छः। तो कौन से ऑप्शन में छः दिया गया, ऑप्शन डी में, तो ऑप्शन डी ही राइट हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फोर्थ है कि लतीफ़ जो है, लतीफ़ है उसने कागज की एक सीट पर दो से पचास तक की संख्याएं लिखी। क्या लिखी, दो से पचास तक की उसने वहां पर संख्याएं लिखी। तो उसने उसने फिर क्या किया, उसने दो पर घेरा लगाया तथा दो के सभी गुणजों को काट दिया। फिर उसने उस न्यूनतम संख्या पर घेरा लगाया जिस पर घेरा नहीं लगा था या जिसे काटा नहीं गया था। फिर उसने इस न्यूनतम संख्या के सभी गुणजों को काट दिया। यह प्रक्रिया तब तक जारी रखी गई जब तक सभी संख्याएं पूरी नहीं हो गई, पूरी नहीं हो गई। तो तब पहला आता है कि सत्रह पर घेरा लगाया गया, दूसरा सत्रह एक अभाज्य संख्या है। अब निम्न में से कौन सा विकल्प सही होगा, तो विकल्प जो सही है वो इसमें पूछा गया है। चलिए आगे इसमें ऑप्शन आपके दिए गए हैं। ए ऑप्शन है कि ए फर्स्ट सत्य है तथा सेकंड इसकी सही स्पष्टीकरण है, बिल्कुल सही आपका है, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फाइव है कि हन्ना, जो हन्ना है तो हन्ना के पास दस कार्ड है जिन पर जीरो से नौ तक के अंक लिखे हैं। वह इन कार्डों के उपयोग से अंकों की पुनरावृत्ति के बिना तीन अंकों की संख्याएं बनाना चाहती है। यदि वह चार और पाँच अंकों वाले कार्डों का उपयोग करती है तब इस प्रकार बनाई जा सकने वाली तीन अंकों की संख्याओं की जो नौ से विभाज्य कुल संख्या इसमें पूछी गई है, तो कुल संख्या कितनी होगी। तो हम जो हन्ना है उसके पास कार्डों की संख्या कितनी है, दस है, और इनमें दस कार्डों पर जीरो से नौ तक के अंक लिखे गए हैं। तो हन्ना के द्वारा, जो हन्ना है उनके द्वारा चार और पाँच अंकों वाले कार्डों से तीन अंकों की संख्याएं बनाना है जो क्या हो, नौ से भी आपके डिविजिबल होनी चाहिए, विभाज्य हो। तो अगर नौ से विभाज्य का जो नियम है वो क्या होता है इसमें कि जो संख्या यानी जो किसी संख्या के अंकों का योग, किसी भी संख्या का जो अंकों का योग होता है वो नौ से विभाज्य हो तो वह नौ से आपका विभाज्य होगी, तो वह संख्या क्या होगी। अब देखते हैं इसमें, चलिए नौ जो संख्या आपको बननी है सबसे पहले इसमें आता है तो कितनी, इसमें जो संख्या अगर हम बनाते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर आते हैं, पहले नंबर पर है चार सौ पाँच, चार सौ पाँच हो गए, जिसमें चार प्लस ज़ीरो प्लस पाँच ये आपका हो गया, तो इसे ये आपका बन जाएगा नौ। टोटल कितनी, नौ से, ये आपकी नौ से डिविजिबल होगी। इसके बाद सेकंड नंबर पर आता है पाँच सौ चालीस, सेकंड नंबर पर है पाँच सौ चालीस, ये हो जाएगा आपका। चलिए अब इसको अगर हम, ये आपका हो गया। अब इधर हम करते हैं तो सेकंड नंबर पर आता है पाँच सौ चालीस, तो पाँच सौ चालीस जो है जिसमें पाँच प्लस चार प्लस जीरो, तो ये भी कितना होता है, नौ आपका हो जाएगा। अब थर्ड नंबर पर है चार सौ पचास, कितना, चार सौ पचास, तो चार प्लस पाँच प्लस जीरो कितना होगा, नौ आपका हो गया। अब यहाँ पर आता है पाँच सौ चार, कितना, पाँच सौ चार, तो पाँच सौ चार हो जाएगा आपका पाँच प्लस जीरो प्लस चार, तो ये भी आपका नौ हो गया। अब है पाँचवा आपका चार सौ उनसठ, कितना, चार सौ उनसठ, तो चार सौ उनसठ कितना बैठता है ये आपका, ये भी चार प्लस पाँच प्लस नौ, तो ये नौ और नौ अट्ठारह आपका बैठेगा। फिर इस तरफ आपका आता है छठे नंबर पर, सिक्स नंबर पर है कि चार सौ पचानवे, कितना, चार सौ पचानवे, तो चार प्लस नौ प्लस पाँच तो कितना हो जाएगा, ये आपका होता है अट्ठारह, कितना, अट्ठारह आपका हो गया। अब आता है छठे के बाद सातवां, तो सातवें नंबर पर आया नौ सौ चौवन, कितना, नौ सौ चौवन, तो ये हो जाएगा नौ प्लस पाँच प्लस चार, तो ये हो जाएगा अट्ठारह, कितना हुआ, अट्ठारह।
ये हो गया अट्ठारह। तो अब है नौ सौ पैंतालीस, ये हो जाएगा नौ सौ पैंतालीस, नौ प्लस चार प्लस पाँच, तो ये कितना हो जाएगा, ये भी आपका अट्ठारह आपका बैठता है। अब चलते हैं नौवा आएगा, नौवें नंबर पर कि पाँच सौ उनचास, तो पाँच सौ उनचास भी कितना, पाँच प्लस चार प्लस नौ, ये भी आपका अट्ठारह हो गया टोटल। अब दसवें नंबर पर आपका जो संख्या बनती है ये बनती है पाँच सौ चौरानवे, तो ये हो जाएगी पाँच प्लस नौ प्लस चार, तो ये इसका टोटल कितना है अट्ठारह, तो ये भी नौ से आपका डिविजिबल है। तो कितनी संख्या आपकी बनी है, दस संख्या आपकी बनी हुई है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। तो कितनी संख्या बनी, तो कुल संख्या दस होगी, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अब आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि तीन कप है ए बी और सी में समान माप के कंकड़ इस प्रकार रखे जा सकते हैं कि ए में चार कंकड़ों के रखे जाने की क्षमता है और बी में छह कंकड़ों की रखे जाने की क्षमता है, सी में बारह कंकड़ों की रखे जाने की क्षमता है। किसी गड्ढे को भरने के लिए सी का उपयोग दो बार किया जाना पड़ता है, तो किया जाना पड़ता है, तो किया जाना है, तो इसमें तो इसमें पूछा गया है कि कोई भी जो गड्ढा है उसको भरने के लिए सी का उपयोग दो बार किया जाना पड़ता है। आगे है इसमें आगे क्वेश्चन यहाँ पर कि मान लीजिए कि इस गड्ढे को केवल ए और बी के उपयोग से भरा जाना है, यदि कप बी का उपयोग दो बार किया जाता है तो कप ए का उपयोग कितनी बार किया जाएगा, तो कितनी बार किया जाएगा। देखिए जो गड्ढे की जो क्षमता है, जो गड्ढा है तो गड्ढे की क्षमता कितनी है, तो गड्ढे की क्षमता, तो गड्ढे की जो क्षमता होती है, गड्ढे की क्षमता कितनी है, बारह गुना दो, कितना, चौबीस कंकड़ उसमें आ सकते हैं, चौबीस कंकड़ आपके हो गए। अब कप बी का जो उपयोग है वो दो बार करना पड़ेगा, यानी कप बी की अगर हम बात करें कितनी बार करना है, दो बार करना है। कप बी का उपयोग दो बार, दो बार, तो ये हो जाएगा कि छः गुना दो, केक में कितना छः आते हैं तो दो बार छः दूनी बारह आपका हो जाएगा। अब है शेष जो गड्ढा, यानी शेष गड्ढे में जो आपका गड्ढा बच जाता है तो शेष गड्ढे में भरे जाने वाले कंकड़ों की संख्या हो जाएगी कि चौबीस में से हमने माइनस कर दिया बारह, तो कितना बचा, बारह आपका बच जाएगा। तो कप ए, कप ए का उपयोग अगर हमने करता है तो कप ए का उपयोग कितनी बार किया जाएगा, तो कप ए का जो उपयोग है वो हो जाएगा बारह बटे चार, तो कितना आएगा, तीन बार आपका आएगा। तो कप ए का जो उपयोग हो रहा है वो कितनी बार हो रहा है, तीन बार आपका किया जा रहा है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सेवन है कि संख्या जो है वो नौ करोड़ उन्नीस लाख नब्बे हजार निन्यानवे को अंकों में इस प्रकार लिखा जा सकता है। तो अंकों में पूछा गया है कि अंकों में उसको किस बार किस तरह आपका लिखा जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यानी अंकों में अगर हमें ये हो जाएगा आपका, सबसे पहले हमें लिखना है नौ करोड़, तो कितना नौ करोड़ हम लिख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर यहाँ पर नौ करोड़ हम लिखेंगे ये हो जाएगा नौ करोड़ आपका, तो ये हो गया नौ करोड़ आपका हो जाएगा नौ करोड़। तो यहाँ पर इसके बाद नौ करोड़ के बाद है उन्नीस लाख, कितना लिखना है उन्नीस लाख। तो यहाँ पर हम उन्नीस लाख लिख देंगे। चलिए अब उन्नीस लाख लिखने के बाद यहाँ पर क्या करना है, फिर हमें उन्नीस जो है लाख यहाँ पर लिखना है, यानी लाख आपका लिख दिया। अब आता है इसके बाद उन्नीस लाख के बाद हमें क्या लिखना है नब्बे हजार। तो अब लिखना है उन्नीस लाख के बाद नब्बे हजार आपका आएगा, नब्बे हजार हो गया। नब्बे हजार के बाद है निन्यानवे, निन्यानवे। तो यहाँ पर अब आपका आ जाएगा ये, तो इस ये आप जोड़ लीजिए, ये हो जाएगा आपका नौ एक नौ। देखिए ये अब ये देखना है आपको कौन सा ऑप्शन में आपको ये लिखा हुआ है, यानी इजी ट्रिक आपको बताई गई है। तो इसमें सबसे यानी इस कौन सा ऑप्शन में आपको दिया गया इक्यानवे निन्यानवे डबल ज़ीरो और नाइन नाइन। तो कौन सा ऑप्शन में आपको ये दिख रहा है, ऑप्शन नंबर बी में। तो ऑप्शन बी ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट है कि एक समांतर चतुर्भुज में सममित रेखाओं की संख्याएं निम्न है। तो संख्याएं जो है वो कौन सी आपकी होगी, तो समांतर जो चतुर्भुज आपका होता है तो समांतर चतुर्भुज में जो सममित रेखाएं होती है यानी जो सिमेट्री लाइंस आपकी होती है, इसमें जो समांतर चतुर्भुज आपका यानी पैरेललोग्राम जो है उसमें जो सममित रेखा है सिमेट्री लाइंस है उनकी संख्या पूछी गई है। तो उनकी जो संख्या है वो कौन कितनी होती है, तो संख्या कितनी होती है जीरो आपकी होती है। क्यों, जो समांतर चतुर्भुज में सममित रेखाएं नहीं होती, जो सममित रेखाएं क्या है इसमें आपकी नहीं होती है, सिमेट्री लाइंस आपकी समांतर चतुर्भुज में नहीं पाती, तो इसमें आपका ऑप्शन है जीरो आपका हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका कि निम्न गुना वाले आकार की पहचान आपको करनी है। तो आकार की पहचान जिसमें ए है कि इसकी चार भुजाएं है, इसकी कितनी भुजाएं है, चार भुजाएं आपकी हैं। यह एक बंद आकृति होती है, इन सम्मुख भुजाएं समांतर होती है, सभी के कोण बराबर होते हैं। तो इनके सभी के कोण क्या होते हैं, बराबर आपके होते हैं। तो पहला ऑप्शन है ओ केवल आयत, रोंग। दूसरा ऑप्शन है केवल वर्ग, रोंग। ऑप्शन सी आयत या वर्ग, तो राइट। तो इसमें या तो आयत होगा या फिर वर्ग होता है, क्योंकि इसके जो कोण होते हैं वो नब्बे डिग्री के होते हैं, अर्थात आपके बराबर, यानी कोण बराबर का मतलब यानी नब्बे डिग्री के आपके होते हैं, बराबर आपके होते हैं इसका मतलब। तो इसके जो गुण होते हैं वो आयत और वर्ग दोनों के आपके होते हैं। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर टेन है कि निम्नलिखित अक्षर धनराशि निरूपित करते हैं। तो अक्षर जो है धनराशि यहाँ पर दी गई है कि ए रुपये दस है, बी के पास बीस रुपये है, सी के पास पाँच रुपये है और डी के पास दो रुपये है और ई के पास जीरो पॉइंट पाँच पैसे आपका है। तो निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन रुपये पैंतालीस पॉइंट पाँच जीरो के बराबर नहीं है? तो जो नहीं है वो आपसे पूछा गया है। तो चलिए एक एक करके यहाँ पर सोल्व करते हैं। सबसे पहले हम निकालते हैं ए के। तो पहले किसका निकालेंगे? ए की। तो ए की अगर ये आपका इसमें इसमें ऑप्शन आपका दिया गया ये वैल्यू हमें चलिए तो इसमें सबसे पहले अगर हम निकालते हैं तो इसमें ये आपका हो जाएगा ए की चार आपको दिए गए तो चार की गुना किससे कर देंगे? दस से। प्लस आपका है बी आपका जीरो है तो जीरो गुना बीस आपका हो जाएगा, जीरो गुना बीस हो गया, ये आपका हो गया। अब है इसके बाद सी है, सी के ही जीरो आपका है, सी जीरो गुना पाँच, ठीक है। इसके बाद आता है प्लस में आपका ई सी हो गया, ए बी सी डी है, डी की जो वैल्यू है ये दो गुना दो आपकी हो जाएगी, प्लस है ई की तीन गुना जीरो पॉइंट फाइव आपकी है। अब इसको अगर हम करते हैं सोल्व, इसके बाद आता है इसमें चार गुना दस, चार गुना दस कितना होता है? चालीस आपका हो जाएगा, प्लस के यानी जब जीरो की गुना हम बीस में करेंगे तो ये भी क्या जीरो आपका हो जाएगा, प्लस जीरो प्लस ये भी जीरो आपका हो जाएगा, प्लस के दो दूनी चार हो जाएगा और प्लस तीन गुना जीरो पॉइंट फाइव तो इसमें हो जाएगा ये आपके वन पॉइंट फाइव आपका आ जाएगा। अब तो इसमें चालीस और चार चवालीस आपका हो गया और तो ये हो जाएगा पैंतालीस पॉइंट पाँच, पैंतालीस पॉइंट पाँच जीरो आप लगा सकते हैं। तो पहले का आया पैंतालीस पॉइंट पाँच जीरो, तो ये आपका सही हो गया जाएगा। अब चलते हैं दूसरे की, अब आती है बारी आपकी सेकंड की। तो अगर हम सेकंड की अब इसमें बी की वैल्यू रख लेते हैं, तो चलिए अब इसमें ए आपका सही होगा। इसके बाद हम बी की निकालते हैं, तो बी की निकालेंगे तो बी में भी हमें इसी तरह वैल्यू रखनी है, यानी ए का जीरो आपका दिया गया, ए का क्या है जीरो, तो जीरो गुना दस आपका हो जाएगा। इसके बाद प्लस के बी, बी की वैल्यू दी गई है दो गुना बीस आपका हो जाएगा, सी की वैल्यू है वन, एक गुना पाँच आपका हो जाएगा। फिर है डी की वैल्यू, डी की जीरो गुना दो आपका है और प्लस ई की वैल्यू है एक, एक गुना जीरो पॉइंट फाइव जीरो। तो इसको अगर हम सोल्व करते हैं तो बी में ये आपका हो जाएगा, ये आपका दस, ये आपका क्या था जीरो बी में थी आपका। तो चलिए इसमें जो आपकी वैल्यू रखी गई है तो यहाँ पर ये आपका आ जाएगा इसमें, चलिए ये जीरो आपका ये होगा बीस दूनी चालीस, ये तो जीरो हो गया, प्लस में चालीस आपका आ जाएगा, प्लस में पाँच एकम पाँच होता है, प्लस में आएगा ज़ीरो, इसके बाद आएगा प्लस में ज़ीरो वन पॉइंट वन की जब इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो, तो ये आपका ज़ीरो पॉइंट फाइव आपका आएगा, कितना ज़ीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो अब ये आपका जोड़ने के बाद आता है चालीस पाँच पैंतालीस और पाँच, यानी पैंतालीस पॉइंट पाँच जीरो आपका आएगा, ये भी आपका सही हो जाएगा। अब चलते हैं सी की। अब सी की जो वैल्यू है, सी में जो वैल्यू आपकी दी गई है, तो चलिए सी की वैल्यू देखते हैं यहाँ पर। चलिए सी में जो इसमें दिया गया है, सी क्या है हमारा, सी में ए की जो वैल्यू है वो दो आपकी दी गई है, तो ए की ए की वैल्यू है दो, ए का ए की वैल्यू कितनी लेनी है दो, और बी की वैल्यू यहाँ पर वन लेनी है, बी की वैल्यू कितनी लेनी है वन। तो चलिए बी की वैल्यू ले ली हमने वन, और सी की जो वैल्यू थी, सी की वैल्यू भी यहाँ पर वन थी, वन हमने ले ली। इसके बाद आती है सी के बाद डी की, डी की वैल्यू जीरो ली गई है और ई की वैल्यू वन आपकी है, तो एक गुना ये आपका ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो आपका था। अब इसको सोल्व करते हैं तो दस दूनी बीस प्लस बीस आपका हो गया, इसके बाद प्लस के पाँच प्लस के दो आपका आएगा, ये क्या आएगा यानी ज़ीरो आपका ये आएगा ज़ीरो पॉइंट यह हो जाएगा। चलिए इसके बाद जो सी था आपका ज़ीरो पॉइंट फाइव आपका आएगा, ज़ीरो पॉइंट फाइव ये आपका था। तो यहाँ पर इसका भी आपका जो सी है वो भी आपका पैंतालीस पॉइंट पाँच जीरो ही आएगा टोटल करके। अब हम डी की तरफ बढ़ते हैं, तो डी वाले की जो वैल्यू है तो पहले के तीन आपके सही है, ए भी सही है, बी भी और सी भी। जो नहीं है आपसे पूछा गया है, तो बचा आपका डी। तो चलिए डी की वैल्यू रखते हैं, तो ए की है वन, यानी एक गुना दस आपका हो जाएगा, प्लस के बी की दो गुना बीस आपका हो जाएगा, प्लस सी की है जीरो, तो यहाँ पर सी की जीरो ही आपकी आएगी, सी की आ जाएगी जीरो। और इसके बाद है डी, डी भी आपका जीरो है तो ये भी जीरो आ जाएगा। अब आती है ई की, तो ई आ जाएगा इसमें जीरो पॉइंट फाइव, ई क्या आएगा जीरो पॉइंट फाइव आपका आ जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव। तो ई जो है वो वन मल्टीप्लाई ज़ीरो पॉइंट फाइव आपका, तो ये हो जाएगा दस प्लस बीस दूनी चालीस आपका हो जाएगा, plus zero into zero plus ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो ये कितना चालीस और दस पचास, और पचास में ज़ीरो पॉइंट फाइव आपका जुड़ेगा तो पचास पॉइंट फाइव आपका आएगा। जो नहीं है वो ऑप्शन डी आपका हो जाएगा, तो ऑप्शन डी ही इसका करेक्ट आंसर है। बाकी के तीन का सेम आपका है, जिसका नहीं आया वो ऑप्शन डी है, तो यही आपका राइट आंसर। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर इलेवन, भुजाओं चार सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर वाली एक आयताकार कागज की सीट को चार समान छोटे आयतों में विभाजित किया गया है, तब प्रत्येक छोटे आयत का क्षेत्रफल क्या होगा। तो आयत का क्षेत्रफल यहाँ पर पूछा गया है। तो आयताकार सीट की जो लंबाई है, जो आयताकार सीट की जो लंबाई दी गई है वो कितनी है, छः सेंटीमीटर दी गई है और चौड़ाई चार सेंटीमीटर होगी। ये आपकी लेंथ हो गई और ये आपकी ब्रेथ हो गई, ये इसकी ब्रेथ हो गई। तो आयत का जो क्षेत्रफल है, आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुना चौड़ाई। तो लंबाई है छः और चौड़ाई दी गई है चार, तो छः चौक चौबीस आपका हो जाएगा। सीट को, जो सीट है उसको चार समान यानी चार समान छोटे आयतों में विभाजित करने पर पूछा गया कि प्रत्येक छोटे आयत का क्षेत्रफल क्या होगा, तो ये हो जाएगा चौबीस बटे चार, यानी छोटे का पूछा है तो इसमें चौबीस बटे चार यानी छः सेंटीमीटर स्क्वायर आपका होगा। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा छः centimetre square, option B right हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सिक्की जो शिक्षक है वो एक तुला के, शिक्षक क्या कर रहा है, एक तुला के दोनों पलड़ों में रखने के लिए निम्नलिखित वस्तुएं देती है ताकि पहली वस्तु पहले पलड़े में रहे तथा दूसरी वस्तु दूसरे पलड़े में रहे। तो निम्नलिखित विकल्पों में से सही विकल्प आपको चुनना है जब पहला पलड़ा नीचे रहता है। ऑप्शन ए नोटबुक सभी पुस्तकों के साथ school bag, wrong. Option B एक नोटबुक एक चौक, बिल्कुल राइट, ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किसी कक्षा के विभिन्न सेक्शनों ए बी सी डी और ई में विद्यार्थियों की संख्या निम्न सारणी में दी गई है। कैसे सेक्शनों के किन युगों में विद्यार्थियों की संख्या का अंतर आपका समान है। तो सेक्शन आपको दिया गया ई तक सेक्शन है और विद्यार्थियों की संख्या यहाँ पर आपको दी गई है। तो इसमें पूछा गया है, तो इसमें जो होगा सबसे पहले ए आपको दिया, इसमें ए है। चलिए अगर इसको सोल्व करते हुए अगर हम चलते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा आपका पहला, तो इसमें ए जो है तो ए ये हो जाएगा चालीस माइनस बयालीस, चालीस माइनस बयालीस तो इक्वल दो, तो ये हो जाएगा डी ई इक्वल बत्तीस छत्तीस, तो ये चार आपका हो जाएगा। इसी तरह बी का अगर हम निकालें तो बी का अगर निकालते हैं तो ये होता है ए बी यानी चालीस और तिरालीस आपका हो जाएगा, तो कितना तीन आपका। और सी और डी का निकालते हैं तो ये होता है बयालीस बत्तीस, तो कितना दस आपका हो जाएगा। सी का अगर निकालेंगे तो सी का जो निकलेगा ए ई चालीस दिया गया, ये आपका छत्तीस हो जाएगा, ये आपका बचा चार। फिर आपका नीचे अगर डी ई हम निकालते हैं, डी और ई, तो ये हो जाएगा बत्तीस माइनस छत्तीस, बत्तीस छत्तीस, तो ये कितना चार आपका हो जाएगा। अब बचा डी, तो डी का अगर हम यहाँ पर निकाल लेते हैं, डी आपको दिया गया ए सी बी ई, तो ए सी का अगर निकालते हैं तो ए सी बराबर होता है चालीस माइनस चालीस बयालीस, ये हो जाएगा दो, तो बी ई आपका बी ई तो ये हो जाएगा तिरालीस छत्तीस, तो ये आपका सात आएगा। तो इसमें कौन सा आंसर आपका होगा, तो इसमें जो ए ई और डी आपका है, ए ई और डी ई, तो सी वाला जो है इसमें दोनों का क्या है चार चार आपका आया है, तो ये बिल्कुल सही होगा, ऑप्शन सी इसमें राइट हो जाएगा। अब आता है नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि उस सही विकल्प को चुने जो निम्नलिखित दशमलव संख्याओं को अवरोही क्रम में दर्शाता है। जो अवरोही क्रम होता है उसमें रिप्रेजेंट कर रहा है, तो कौन सा रिप्रेजेंट यहाँ पर करेगा, चलिए तो अवरोही क्रम में जैसे आपको zero point four five three one, zero point four three five one, zero point five four one three, zero point five one four three और zero point five three four one आपको दिया गया, तो कौन से उसमें आपको दिया गया, तो सबसे छोटी जो यहाँ पर संख्या है तो इसमें अवरोही क्रम में आपको ये लगाना है, यानी डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको लगाना है। सबसे पहले बड़ा होगा, यानी घटते क्रम में आपको ये लगाना है, घटते हुए क्रम में आपको ये अरेंज करना है। तो सबसे पहले बड़ी संख्या आपकी आएगी, तो ये वाला आपका कट जाएगा, ए आपका होगा नहीं क्योंकि शुरू में छोटे वाली संख्या आपको दी गई है। बी आता है अब आपका, इसमें सबसे बड़ी जो संख्या आप यहाँ पर देख लीजिए, सबसे बड़ी जो संख्या है वो चौवन तेरह आपकी है, यानी जीरो पॉइंट पाँच चार एक तीन आपका है, तो जीरो पॉइंट पाँच चार ये बी भी आपका कट, डी भी कट गया, तो बी बचा आपका बी और सी, तो इसमें जीरो पॉइंट पाँच चार एक तीन बिल्कुल सही है। इसके बाद आनी चाहिए पाँच चार के बाद आपकी पाँच तीन, तो पाँच बी भी आपका कट जाएगा क्योंकि बाद में इक्यावन आपकी दे दी, ये भी आपका कट गया। तो इसके बाद जो राइट आंसर बचा कौन सा, ऑप्शन सी, तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि निम्नलिखित पैटर्न में अगली दो परिशिष्टों की पहचान आपको करनी है। तो पहचान इसमें करनी कैसे कि एक दो तीन है एफ आपका, फिर पाँच छः सात ई आपको दिया गया है और नौ दस फिर डैश आपका दिया गया है। तो आगे क्या आएगा, तो यहाँ पर पूछा गया है कि आगे आएगा क्या। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो एक यहाँ पर जो दिया गया आपको एक दो तीन आपको दिया गया, फिर आपका एफ है, इसके बाद छः सात आपका है, फिर ई है, फिर नौ और दस आपका दिया गया। तो एक दो तीन के बाद कितने अंक आपके गायब हुए, यानी एफ आने के बाद यहाँ पर चार और पाँच आपका गायब हो रहा है, यानी चार पाँच यहाँ पर गायब हुआ, फिर छः आपका, इसी तरह यहाँ पर छः सात आपका, चार सात आने के बाद यहाँ पर कौन सी संख्या आनी थी, आठ आपकी आनी थी, तो आठ आपका यहाँ पर गायब है, फिर यहाँ पर नौ आई, दस आई, तो इसके बाद क्या आएगा, तो दस के बाद आपका आता है ग्यारह, दस के बाद क्या आएगा, ग्यारह आपका आएगा, और ग्यारह के बाद क्या आएगा, तो ग्यारह के बाद आएगा टी, ग्यारह और टी आपका आएगा, तो यहाँ पर सही आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि किन्हीं दो प्राकृतिक संख्याओं का कुल योगफल एक प्राकृतिक संख्या है, प्राकृतिक संख्याओं के इस गुण को किस रूप में जाना जाता है, तो किस रूप में इसको जाना जाएगा, ऑप्शन ए है संवर्गक गुण, राइट, यानी जो क्लोजर प्रॉपर्टी आपकी होती है, क्लोजर प्रॉपर्टी यानी एक प्लस दो भी कितना होता है, तीन आपका होता है, और एक गुना दो भी आपका कितना होगा, तीन आपका, ये आपका एक गुना दो ये आपका था। तो इसमें ये आपका क्लोजर प्रॉपर्टी की इसमें बात कर रहे हैं, यानी ये प्राकृतिक संख्या, तो प्राकृतिक संख्याओं का यह गुण ही क्या कहलाता है, संवर्गक गुण आपका कहलाता है। तो यही आपका इसका जो राइट आंसर हो जाएगा संवर्गक गुण है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कि शिक्षक के एक बच्चे को चतुर्भुज बनाने और फिर उसे समांतर चतुर्भुज में परिवर्तित करने के लिए कहता है, बच्चा यह कर देता है, वह बच्चा वैन हिले के ज्यामितीय चिंतन सिद्धांत के किस स्तर पर है? तो कौन से लेवल पर आपका होगा? ऑप्शन ए एग्जो अभिग्रहिता रॉन्ग, ऑप्शन बी विजुअलाइजेशन यानी दृश्यीकरण रॉन्ग, ऑप्शन सी है विश्लेषण एनालिसिस, बिल्कुल सही आपका है, ऑप्शन सी राइट होगा। ऑप्शन डी औपचारिक निगमन रॉन्ग, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एटीन कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार बच्चे गणित में आनंद ले, इसके लिए क्या करना चाहिए? ऑप्शन ए प्रत्येक पाठ में अभ्यास के लिए अतिरिक्त प्रश्न सम्मिलित करने चाहिए, रॉन्ग। ऑप्शन बी विद्यार्थियों को प्रत्येक इकाई के अंत में दिए गए अभ्यासों को हल करना चाहिए, रॉन्ग। ऑप्शन सी गणित के आकलन में कठिन विषयों को सम्मिलित नहीं करना चाहिए, रॉन्ग। ऑप्शन डी विद्यार्थियों के वास्तविक दैनिक जीवन के अनुभव गणित की पाठ्य पुस्तकों का भाग होना चाहिए, बिल्कुल सही आपका है, तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइनटीन, ये क्वेश्चन नाइनटीन में पूछा गया है जो सुश्री रोही प्राथमिका कक्षा की गणित शिक्षिका ने अपने विद्यार्थियों को दी गई समस्या को हल करने के बाद उनके उत्तरों को समझने के लिए कहा। विद्यार्थी द्वारा दिए गया प्रत्येक सही या गलत उत्तर के लिए वह करती है। या सुश्री जो रूही का जो उद्देश्य था, जो ऑब्जेक्ट था, वो क्या था कि उत्तर पर पहुंचने के लिए समस्या को हल करते समय अपने विद्यार्थियों की चिंतन प्रक्रिया को समझना। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आपका दिया गया है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित में से कौन सा या से प्राथमिक स्कूल के बच्चों में गणितीय संप्रेषण के कौशल में वृद्धि करने का के तरीके या फिर है, तो कौन से तरीके होंगे? तो इसमें पहला है कि शिक्षक के द्वारा, जो शिक्षक है उसके द्वारा हल की गई आदर्श समस्याओं पर आधारित समस्याओं को हल करने के अवसर उपलब्ध कराना, बिल्कुल और गलत आपका ये गलत हो जाएगा। बी है कि बच्चों को स्पष्ट व व्यवस्थित तरीके से सूचना को निरूपित करने के लिए कहना, यह सही है। सी है बच्चों को अपने आप सरल निष्कर्ष निकालने और अपने तर्क को समझाने के लिए अवसर उपलब्ध कराना, यह भी आपका सही होगा। तो बी और सी इसमें सही स्टेटमेंट आपकी दी गई है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बी और सी करेक्ट आपका है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी वन कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित शिक्षा का एक मुख्य उद्देश्य है बच्चे की विचार प्रक्रिया का गणितीकरण। निम्नलिखित में से किसके द्वारा उपयुक्त कथन का अर्थ सबसे उपयुक्त रूप से परिलक्षित होता है? तो कौन सा होगा कि बच्चे कितना गणित जानते हैं, इस पर बल देने के स्थान पर यह जानना महत्वपूर्ण है कि बच्चों में गणितीय चिंत-, चिंतन और अमूर्त विचारों को समझने की योग्यता कैसे विकसित की जाए। तो ऑप्शन ए इसमें करेक्ट आपका होगा, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 22, एक बालिका है, उसने भिन्नों के योग पर एक सवाल को इस प्रकार से हल किया कि एक बटे दो प्लस एक बटे तीन इक्वल दो बटे पाँच। निम्नलिखित में से कौन सा कथन दिए गए संदर्भ के लिए सबसे कम उपयुक्त है? तो सबसे कम उपयुक्त क्या आएगा? ऑप्शन ए, बालिका दो भिन्नों के योग की कलन विधि के बारे में नहीं जानती है, रोंग। ऑप्शन बी, बालिका लघुत्तम समापवर्तम एलसीएम ज्ञात करना नहीं जानती है, रोंग। ऑप्शन सी है कि बालिका समतुल्य भिन्नों के बारे में नहीं जानती, रोंग। ऑप्शन डी, बालिका संख्याओं के योग के बारे में नहीं जानती, बिल्कुल राइट आपका है। तो ऑप्शन डी इसमें राइट हो जाएगा। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 23, प्राथमिक कक्षा की गणित की एक शिक्षिका के रूप में निम्नलिखित में से कौन से उदाहरण को आप विद्यार्थियों की गणितीय निरूपण की क्षमता, जो क्षमता है उसके को आंकने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मानेगी? तो पहला आता है इसमें ए, ए है कि संख्याओं को निरूपित रखने के लिए संख्या के अंकों का उपयोग करने की क्षमता, बिल्कुल सही है। बी, बारंबारता बटन को निरूपित करने के लिए आयत चित्र बनाने की क्षमता, रोंग। सी है आंकड़ों को निरूपित करने के लिए जो चित्र लिख बनाने की क्षमता, ये भी आपका सही होगा। तो इसमें ए और सी आपका सही है। तो अब नीचे इसमें ऑप्शन दिए गए हैं क्वेश्चन 23 के, तो राइट आंसर इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए और सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 24, जब 109 लिखने के लिए कहा गया तब एक प्राथमिक कक्षा के बच्चे ने इस संख्या को 19 लिख दिया। निम्नलिखित में से कौन सा विद्यार्थी द्वारा की गई त्रुटि के संदर्भ में सर्वाधिक उपयुक्त है? तो सर्वाधिक उपयुक्त क्या होगा? तो पहला ऑप्शन आता है ऑप्शन ए कि शून्य को एक स्थान के रूप में समझाते हुए स्थानीय मान की अवधारणा को दोहराइए, बिल्कुल सही आपका है। तो ऑप्शन ए इसमें राइट हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर आपका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 25, कथन बच्चों को गणित के सांस्कृतिक और ऐतिहासिक महत्व को साथ जोड़ने के अवसरों को उनकी गणित के प्रति रुचि सकारात्मक मनोवृत्ति निर्माण के लिए संभाव्य रूप में देखा जा सकता है। तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन बी सही है। और प्राथमिक स्कूल के बच्चों को गणित के प्रति रुचि को प्रोत्साहित करने के लिए इस तरह के अवसर प्रदान करने की जरूरत है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट 26 क्वेश्चन है, यदि 10 7 से बड़ा है तो 11 8 से बड़ा है, कथन की प्रतिस्थिति कॉन्ट्रापॉजिटिव है। तो कॉन्ट्रापॉजिटिव होगा क्या? तो कॉन्ट्रा पॉजिटिव जो है वो होता क्या है? तो इसमें ऑप्शन है यदि 11 8 से बड़ा है तो 10 7 से बड़ा होगा। जो 10 है, जो 11 जो है वो 8 से बड़ा है तो 10 क्या है, 7 से आपका बड़ा होगा। ये आपका रॉन्ग आपका है। फिर आपका बी, यदि 11 8 से बड़ा नहीं है तो 10 7 से बड़ा नहीं है, ये आपका सही है। यानी जो इसमें कॉन्ट्रा पॉजिटिव आपका होता है तो 11 जो है वो 8 से बड़ा नहीं है तो 7 भी 8 से जो है 10 से आपका बड़ा नहीं होगा, तो ऑप्शन बी इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर, अगला क्वेश्चन है 27 कि कक्षा फर्स्ट के अधिगमकर्ता को दो अंकीय संख्याओं के स्थानीय मान की अवधारणा को पढ़ने के लिए निम्नलिखित को सर्वाधिक उपयुक्त अनुक्रम में व्यवस्थित करना है। तो अव्यवस्थित आपको करना है। सबसे पहले ए आता है कि इकाई व दहाई के रूप में संख्या का चित्रात्मक निरूपण करने के लिए चित्रों के चार्ट का उपयोग करना। बी, संख्या का विस्तारित रूप में लिखना। सी, दो अंकीय संख्याओं को दर्शाने के लिए बेस ब्लॉक मोती, 10 ब्लॉक मोती, टोकन आदि का उपयोग करके बंडल बनाने की गतिविधियां करना। डी, प्रत्येक संख्या में इकाइयों व दहाइयों को निरूपित करना। तो इसमें जो अरेंजमेंट आपको करने है, सबसे पहले आएगा कि दो अंकों संख्या को दर्शाने के लिए 10 ब्लॉक मोती, टोकन आदि का उपयोग करके बंडल बनाने की गतिविधियां करना। उसके बाद आएगा इकाई व दहाई के रूप में संख्या का चित्रात्मक निरूपण करने के लिए चित्रों के चार्ट का उपयोग करना। फिर आएगा इसके बाद डी, प्रत्येक संख्या में इकाइयों व दहाइयों को निरूपित करना। और लास्ट में आएगा संख्या का विस्तारित रूप में लिखना। तो इसका जो सीक्वेंस बना वो बनता है सी ए डी बी। तो ऑप्शन नंबर जो है C A D B option D में है, ऑप्शन डी ही राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 28, राष्ट्रीय शिक्षा नीति एनईपी 2020 के मूल सिद्धांतों के अनुसार सभी विद्यार्थियों द्वारा डैश तक बुनियादी साक्षरता और संख्यात्मकता की उपलब्धि को सुनिश्चित करने की आवश्यकता है। तो किसको आवश्यकता होगी? कक्षा, इसमें है कक्षा फर्स्ट को रॉन्ग, ऑप्शन बी कक्षा सेकंड रॉन्ग, ऑप्शन सी कक्षा थर्ड बिल्कुल राइट आपका है, तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 29 कि निम्नलिखित में से कौन सी प्राथमिक कक्षा के अधिगमकर्ताओं को मापन की अवधारणा प्रस्तुत करने की सर्वाधिक उपयुक्त गतिविधि है? तो कौन सी गतिविधि होगी? ऑप्शन ए, बच्चों को उनकी गणित पाठ्य पुस्तक की लंबाई मापने के लिए मीटर स्केल पैमाना देना, रॉन्ग। ऑप्शन बी, बच्चों को तराजू पर लकड़ी के डस्टर को बाट वजन के रूप में इस्तेमाल कर यह ज्ञात करने के लिए कहना कि डस्टर की तुलना में कौन सी वस्तुएं भारी या हल्की है, तो ऑप्शन बी इसमें करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30 कि जिसमें श्री जफर कक्षा फर्स्ट के शिक्षक गणित में बच्चों के अधिगम को आंकने के लिए पेपर पेंसिल टेस्ट की बजाय मौखिक प्रश्न पूछने को अधिमान्य देते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा या से दिए गए संदर्भ में सर्वाधिक उपयुक्त है? तो सर्वाधिक उपयुक्त कौन सा होगा ये इसमें पूछा गया है। तो चलिए ए है कि वह बच्चों के अधिगम के बारे में जानकारी इकट्ठी कर सकते हैं तथा उसका उपयोग अपने शिक्षा शास्त्र से बेहतर बनाने के लिए कर सकते हैं, बिल्कुल सही है। बी है इसमें वह बच्चों के टेस्ट पेपर और कॉपियों को जांचने में अपना काफी समय बचा सकते हैं, रॉन्ग। नेक्स्ट सी आपका है वह बच्चों में गणितीय संप्रेषण के कौशल की वृद्धि करने में सहायता करता है, बिल्कुल सही। तो ए और सी इसमें करेक्ट हो जाएगा, राइट आंसर ऑप्शन डी है, ए और सी करेक्ट है। चलिए ये आपका नेक्स्ट, अब आपका क्वेश्चन आता, ये आपका लास्ट क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर थर्टी। जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.